हेलो फ्रेंड्स, रिसेंटली चर्चा में रहे इस मुद्दे के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। राष्ट्रपति भवन है वो चर्चा में रहा है क्योंकि वहाँ पर पब्लिक व्यूइंग के लिए ओपन कर दिया गया है उसको, और जो कि फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट होगा। और कौन से कौन से डेज में वो रहेगा? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday को रहेगा, और जो गजेटेड हॉलीडेज हैं उन दिनों में ये नहीं होगा। इसके अलावा पब्लिक की विजिट है वो राष्ट्रपति भवन में जो म्यूजियम कॉम्प्लेक्स है उसके लिए भी ओपन कर दिया गया है, जो कि ट्यूसडे टू सैटरडे तक रहेगा और गजेटेड हॉलीडे में नहीं रहेगा। इसके अलावा जो गार्ड सेरेमनी है वो चेंज होती है फोरकास्ट के टाइम पर राष्ट्रपति भवन में, उसको भी विटनेस कर सकते हैं लोग। और जो सेरेमनी है वो सैटरडे को नहीं होगी अगर वो गजेटेड हॉलीडे है तो। इसके अलावा हम राष्ट्रपति भवन के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले तो ये जो वाइसराय हाउस कहा जाता था, इसके बाद में इसको गवर्नमेंट हाउस कहने लग गए थे। ऑफिशियली ये क्या है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इंडिया का हाउस है, western end of Rajghat, Raisina Hills, New Delhi में। जो आर्किटेक्चर कौन था इसका? एडविन लैंडसियर लुटियंस। लुटियंस के नाम से भी जान जानते हैं हम इसको। इसका पूरा नाम है एडविन लैंडसियर लुटियंस। इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी चीज़ें मैंने डाल रखी हैं, आप देख सकते हैं। फर्स्ट इंडियन ऑक्यूपेंट कौन था? चक्रवर्ती राजागोपालाचारी जी थे। और इनके अलावा ये जो मुगल स्टाइल का इसमें जो गार्डन बना है उसका डिज़ाइन तैयार किया था वो विलियम रॉबर्ट मोस्टो ने किया था, मोस्टो ने। इसके अलावा 26 जनवरी 1950 को जब doctor Rajendra Prasad ji first president बने थे तो उन्होंने ऑक्यूपाई कर लिया था और इसका नाम राष्ट्रपति भवन दे दिया गया था और पार्लियामेंट हाउस बोलते हैं इसको। इसके अलावा किसके पीरियड में बना था ये? एडवर्डियन ब्रोक के टाइम में बना था। स्वामी विवेकानंद गार्डन है जो इसमें ही है। मुगल गार्डन जो है कहाँ पर है? ये राष्ट्रपति भवन की पीछे की साइड में ये बना हुआ है। 2014 में म्यूजियम है जो इसके अंदर बनाया गया था, उसको इनॉग्रेट किया था फॉर्मर प्रेसिडेंट प्रणब प्रणब मुखर्जी ने। प्रेसिडेंट सेकंड जो मुद्दे की बात है वो क्या है? Presidential election in Kazakhstan. Kazakhstan कहाँ है? सेंट्रल एशिया का एक कंट्री है और वहाँ का जो न्यू प्रेसिडेंट बना है जिनका नाम है कोसिम जोमार्ट तोकावेव। कोसिम जोमार्ट तोकावेव जो इसका नया प्रेसिडेंट बने हैं। जो ये बॉर्डर शेयर करता है उन कंट्रीज़ के नेम देख सकते हैं, और Russia, China, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Turkmenistan और कैस्पियन सी है उसको भी ये टच करता है। कैपिटल इसकी पहले अस्ताना थी, अब इसको नूर सुल्तान के नाम से जानते हैं। 2019 के बाद में ये नूर सुल्तान बन गई है। कजाकिस्तान है वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा लैंडलॉक्ड कंट्री है, यानी कि किसी भी सी को टच नहीं करता है।
इसके अलावा जो नाइन्थ लार्जेस्ट सिटी कंट्री है ये, और इसकी 19 मिलियन पीपल जो इसकी पॉपुलेशन है। और इसकी जो सोवरेनिटी है वो डिक्लेयर हुई थी 25 अक्टूबर 1990 को। इंडिपेंडेंस फ्रॉम रशिया 16 दिसंबर 1991 को। सोवरेनिटी क्या होता है? किसी भी एक्सटर्नल कंट्री का उसके ऊपर कोई भी दबाव ना हो, उसको सोवरेनिटी बोलते हैं। यानी कि इनका खुद का दबाव है उनके ऊपर, वो खुद अपनी मर्जी से ही काम करते हैं। ओके, इसके अलावा जो इंडिया में न्यू इलेक्शन कमिश्नर हैं वो अपॉइंट हुए हैं श्री अरुण गोयल जी। चार्ज उन्होंने लिया है twenty one November twenty twenty two को। और हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो हैं श्री राजीव कुमार जी, जो अभी नेपाल में हैं, इंटरनेशनल ऑब्जर्वर के तौर पर वहाँ काम कर रहे हैं। और अरुण गोयल जी हैं वो आईएएस हैं पंजाब कैडर के, नाइनटीन एटी फाइव बैच के जो हैं। और अभी इससे पहले वो कहाँ थे? सेक्रेटरी थे मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री में 2020 से लेकर 2022 तक। इलेक्शन कमीशन के बारे में जान लेते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये, और establish by constitution of India के द्वारा ये एस्टेब्लिश की गई है। रेगुलेट करती है जो इलेक्शंस होते हैं इंडिया में उनको। और आर्टिकल 324 है, ये क्या करता है, इसको प्रो, कुछ पावर्स प्रोवाइड करता है। तो जो सुपरिटेंडेंट डायरेक्शन है, control of election to parliament, state legislation से इनकी जो पावर है वो प्रोवाइड करता है। आप इसमें पढ़ सकते हैं। और ये कब बना था? 25 जनवरी 1950 को बना था। और इनके जो अभी हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो राजीव कुमार जी हैं, IAS retired chief election commission. इसके अलावा दो और इनके जो हेल्प के लिए होते हैं यहाँ पर, जिसको इलेक्शन कमिश्नर बोलते हैं हम, तो अनूप चंद्र पांडे और अरुण गोयल जी हैं। अरुण गोयल जी 21 नवंबर से उन्होंने पद संभाला है। ओके, इसके अलावा एयरफोर्स का रहा है, एयरफोर्स कानपुर वन है वो न्यूज़ में रहा है। ये क्या था और क्यों न्यूज़ में रहा, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। इंडियन एयरफोर्स है वो हेरिटेज सेंटर जो कि सेक्टर 18 चंडीगढ़ में है, उन्होंने रिसीव किया है एक ये विंटेज प्रोटोटाइप एयरक्राफ्ट था कानपुर वन के नाम से उसको। और इसको किसने बनाया था? जो एयर वाइस मार्शल हैं हरजिंदर सिंह, उन्होंने बनाया था। और अभी हाल ही में इसको पंजाब इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग कॉलेज है उन्होंने हैंड ओवर कर दिया है हेरिटेज सेंटर को, आईएएफ हेरिटेज सेंटर। गिफ्ट किसने किया था? हरजिंदर सिंह जी ने किया था 1967 में, और 1958 में ये बनाया गया था। और जो ये है एक फ्यूचर जनरेशन के लिए अंडरस्टैंडिंग का एक इशू है कि हमारी जो इम्पोर्टेंस है सेल्फ रिलायंस की, इनोवेशन की, और जो ड्रीम है अपना मेक इन इंडिया, उसके लिए एक बढ़ता हुआ कदम है। यहाँ पर आप फोटो देख सकते हो कानपुर वन की।
इसके अलावा international committee for weight and measures है सी I P M, उनके एक मेंबर सेलेक्ट हुए हैं इंडिया के, जो प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता, और ये यहाँ सी I P M के मेंबर बनाए गए हैं। और ये मेंबर बनने वाले सेवन्थ मेंबर हैं, इंडियन, सेवन्थ इंडियन है। और इसके अलावा आप यहाँ पर कुछ पढ़ सकते हो, सेवन्थ इंडियन है। और ये कौन थे, डायरेक्टर थे C S I R national physical laboratory है जो न्यू दिल्ली बेस्ड, उसके प्रो, ये प्रोफेसर हैं, डायरेक्टर हैं। तो इसके अलावा जो फर्स्ट थे वो कौन थे और सिक्स्थ कौन थे, ये भी मैंने डाला, आप यहाँ पर देख सकते हो। और सिक्स्थ इंडियन है वो ए एस आर गोपाल डायरेक्टर हैं, ये भी C S I R N P L है, उसी के डायरेक्टर रहे हैं। और जो फर्स्ट थे वो doctor K S Krishnan, founder director थे C S I R N P L के। और जो ये अभी कॉन्फ्रेंस हुई थी ये पेरिस में हुई थी fifteen to eighteen twenty twenty two को, और वहाँ पर इलेक्ट हुए हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है, ओके, यहाँ तक हमारे ख़त्म हो गए हैं, आज हम इतना ही चर्चा करेंगे। आप प्रोफेसर वेणुगोपाल अचंता की फ़ोटो देख सकते हैं यहाँ पर। Thank you friends.